Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं फिर से एक नया रिव्यू वीडियो लेकर के आई हूँ, जो है sugar contour De Force mini blush. तो ये वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो ये है sugar की ब्लश, मतलब कि ये एक मिनी ब्लश है और इसकी शेड नंबर है ज़ीरो फाइव Coral Climax. तो ये और भी फाइव सिक्स शेड्स में अवेलेबल है, डिफरेंट डिफरेंट स्किन टोन के लिए डिफरेंट डिफरेंट शेड है। तो आप अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग कोई भी शेड चूज़ कर सकते हैं। और इसकी प्राइस है टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ और क्वांटिटी है इसकी फोर ग्राम की। और ये इजली मार्केट में अवेलेबल है, आप इसे कोई भी कॉस्मेटिक स्टोर से ले सकते हैं और ये ऑनलाइन वेबसाइट्स पे भी इज़िली मिल जाती है, तो आप कहीं से भी ले सकते हैं। और अगर इसकी पैकेजिंग की बात करें तो ये कुछ इस तरह की कार्डबोर्ड बॉक्स में आती है, जिसके ऊपर आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन डिटेल में मिल जाती है। और इसकी इनर पैकेजिंग कुछ इस तरह की है, ये छोटी सी बॉक्स में है। इस पे भी आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन इसकी मिल जाएगी, शेड नंबर वगैरह सब कुछ इस पे मेंशन है। और ये मैग्नेटिक क्लोज़र के साथ आती है। और ये देखिए, इसमें मिरर वगैरह नहीं है, एप्लीकेटर वगैरह भी नहीं है, ये ऐसे ही आती है। अब इसकी टेक्सचर देख लेते हैं। तो इसकी टेक्सचर कुछ इस तरह की है, पीची पिंक में है, काफ़ी सॉफ्ट सी टेक्सचर है, काफ़ी पिगमेंटेड भी है। एक ही स्वाइप में काफ़ी अच्छा पिगमेंटेशन ये देता है। और ये shade fair to medium skin tone के लिए काफ़ी अच्छा शेड रहेगा, बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। और इसकी इतनी पिगमेंटेशन काफ़ी है, क्योंकि ये ब्लश है तो कम ही पिगमेंटेशन रहता है तो अच्छा रहता है। तो इसे स्किन पे अप्लाई करने से ये अच्छे से स्किन पे ब्लेंड हो जाती है, स्मूथली ये ब्लेंड हो जाती है। और ये मैट फिनिशिंग भी देती है, कुछ ऑयलीनेस वगैरह कुछ भी इससे लगाने पे नहीं लगता है। ये स्किन को इवन भी करती है और पैची लुक बिल्कुल भी ये देती नहीं है, ना ही इससे ड्राई पैचेस स्किन पे ऐसा कुछ लगता है। तो आपको इसे फिंगर टिप से या फिर ब्रश की हेल्प से अप्लाई करना है। ये फिंगर टिप से भी अच्छे से अप्लाई हो जाती है, अच्छे से ब्लेंड हो जाती है।
तो काफ़ी अच्छा है और इसकी स्टेइंग पावर भी ठीक है, सिक्स टू सेवन आवर्स तक ये स्किन पे स्टे करती है, उसके बाद ही ये फेड होती है। और ये ब्लश ऑल स्किन टाइप के लिए भी है, कोई भी स्किन टाइप इसे यूज़ कर सकते हैं, ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। तो ओवरऑल ये ब्लश काफ़ी अच्छा है, एक नेचुरल पिंक टोन देती है चिक पे, एवरी डे के लिए काफ़ी अच्छी रहेगी और लाइट वेट भी है, तो स्किन पे ये बिल्कुल भी हैवी फील नहीं देती है, बिल्कुल मैट फिनिशिंग आएगी स्किन पे और ना ही इससे कुछ शाइनी सा कुछ लगेगा स्किन पे। तो काफ़ी अच्छा है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए थैंक फॉर वाचिंग, मिलते हैं हमें नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye bye.